नमस्कार, ये है केसर, जिसे कि saffron भी कहा जाता है इंग्लिश भाषा में। और इसके बारे में एक बोलचाल में आपने बहुत चीज़ सुनी होगी कि कोई भी जो प्रेग्नेंट या फिर गर्भवती महिला होती है उसको बोलते हैं कि दूध में ना केसर मिलाकर खाना, क्यों? बच्चा गोरा पैदा होगा। ये एडवाइस आपने बहुत बार सुनी होगी और हो सकता है आपने बहुत सारे लोगों को दी भी होगी। तो आज जो saffron या फिर ये जो केसर होता है, इसके क्या क्या आयुर्वेदिक गुण कहे गए हैं, क्योंकि बहुत सारे लोग आप में से कमेंट कर रहे थे कि केसर के बारे में जो आयुर्वेदिक शास्त्र है उसमें कुछ डिटेल्स बताई गई है क्या? तो जी हाँ, चलिए आज हम जानेंगे केसर के क्या क्या आयुर्वेदिक गुण या फायदे बताए गए हैं। सबसे पहले इसके गुण, मतलब इसकी जो प्रॉपर्टीज़ है वो बताते हुए आयुर्वेद में इसे स्निग्ध और लघु ऐसे दो शब्द कहे गए हैं। इसका मतलब बाय नेचर ये चिकना होता है, केसर जो होता है वो चिकना होता है, और लघु हल्का होता है। इसको अगर आप कभी खाकर देखेंगे, केसर का अगर आप खोलेंगे और उसे कभी भी ऐसे चबाकर उसका थोड़ा टेस्ट ऐसे अगर इसे खा के देखेंगे तो इसका जो टेस्ट है वो थोड़ा सा कड़वा और तीखा इस तरह का, बेसिकली कड़वा ज़्यादा टेस्ट फील होता है। जब ये खा लेते हैं और ये हजम भी हो जाता है तो बॉडी में तीखापन, कटु टेस्ट पैदा करने का काम करता है। बाय नेचर इसे उष्ण बोला है, गर्म बोला है नेचर में। तो केसर जो होता है इसकी जो प्रकृति या फिर जो इसका वीर्य है वो उष्ण वीर्य है। इसे बाय नेचर उष्ण बोला है, कटु उष्ण ऐसे करके शब्द आया है, और श्लेष्म समीरजित ऐसे करके एक शब्द बोला है। इसका मतलब ये होता है, वैसे तो ये तीनों दोषों पे काम करेगा, वात पित्त कफ, तीन के तीनों रोगों में केसर बहुत ज़्यादा फायदेमंद है। पर स्पेशली जो भी कफ की बीमारी है या फिर वात की बीमारी है, श्लेष्म समीरजित ऐसे करके शब्द बोला है। अब कौन कौन सी कफ और वात की बीमारी हो सकती है? तो आप में से ऐसे लोग जो ठंडे एरिया में रहते हैं, हिमाचल में रहते हैं या फिर कश्मीर में रहते हैं, या ठंडी के मौसम में आपके शरीर में तकलीफ होने लग जाती है, आप में से ऐसे लोग जो कि कफ और वात नेचर के हैं, ए सी, पंखा, इन चीज़ों से तकलीफ होती है। कुछ ठंडे आइटम्स आपने अगर खा लिए, ठीक है, जैसे दूध पी लिया या आइसक्रीम खा ली या कुछ भी ठंडी चीज़ आपने खा ली, आइसक्रीम खा लिया, फ्रिज का खा लिया, तो आपकी तकलीफ बढ़ जाती है। बार बार सर्दी होती है या फिर हवा अगर लग गई तो सिर दर्द होने लगता है, साइनस होने लग जाता है, ठंडी लगने के कारण शरीर में बहुत कंपन होती है, हाइपोथायराइड जैसे बीमारियां हैं। तो ठंडी से रिलेटेड कोई भी बीमारी याद आती हो, चाहे वो शरीर में सूजन आती हो ठंडी लग के, या ठंडी लग के जोड़ों का दर्द होता हो, ठंडी लगने के कारण मेमोरी लॉस की तकलीफ हो रही हो, ठंडी के कारण डैंड्रफ की तकलीफ हो रही हो, अगर ठंडी से रिलेटेड आपको कोई भी प्रॉब्लम है या ठंडी के मौसम में आपके इश्यूज बढ़ जाते हैं, तो केसर आप अपनी डाइट में या अपने लाइफस्टाइल में ज़रूर यूज़ कर सकते हैं। अब इसके क्या क्या फ़ायदे हैं वो जान लेते हैं। तो सबसे मेन फ़ायदा इसका बताया गया है, जो भी स्किन के रिलेटेड प्रॉब्लम्स होती है, खास करके आप में से ऐसे लोग जिनको फेस पे झाइयाँ आने की तकलीफ होती है, मेलाज्मा जैसी जो तकलीफ है, जब जब आपके शरीर में वायु बढ़ जाएगा, आप में से ऐसे लोग जो कि चालीस पैंतालीस के आसपास जब लेडीज़ का टाइम आने लग जाता है, या ऐसे लोग जो बहुत ज़्यादा स्ट्रेस लेते हैं, बहुत ज़्यादा चिंता करते हैं, हमेशा दिमाग में कुछ ना कुछ खटपिट चलते रहता है, और उसके कारण अगर आपका फेस का रंग ख़राब होने लग गया है, फेस का रंग बिगड़ने लग गया है, तो ऐसे में केसर खाने में यूज़ करना और केसर का लोकल एप्लीकेशन करना, दूध में घिस के या फिर केसर को ऐसे ही पीस के उस जगह पे लगाना, तो आयुर्वेद में व्यंग मतलब काले काले स्पॉट आना, ठीक है, आपके फेस पे मेलिज्मा जैसी तकलीफें जो होना, ऐसे करके फेस रिलेटेड जो भी बीमारी है उन सब के सब बीमारियों को, पिंपल्स हुआ था, पिंपल्स के अगर दाग रह गए हैं शरीर में, उन सब के सबको ये ठीक करने का काम करता है। इसकी प्रॉपर्टी वर्ण ने बोली है, मतलब चेहरे का रंग निखारने का काम करता है। तो आप में से ऐसे लोग जो चेहरा अच्छा करना चाहते हैं, चेहरे को सुंदर बनाने में इंटरेस्ट रखना चाहते हैं, तो वो केसर का खाने और फेस पे लगाने के लिए यूज़ जरूर कर सकते हैं। और इसके फ़ायदे बताते हुए ऐसे बोले हैं कि जिनको सिर दर्द होता है, अगर आपको हेडेक बहुत ज़्यादा होता है, सपोज़ कि आपने बाइक वाइक चला दी, स्कूटी चला दी, या पंखे के नीचे बहुत देर तक बैठ गए, ऑफिस में काम करते हैं और सेंट्रल ए सी है, हवा, कई लोग बोलते हैं ना कि मैं जिस डेस्क पे बैठता हूँ वहीं पे ए सी की हवा सिर पे लगती रहती है और मेरा सिर दर्द होने लग जाता है। तो ऐसे में केसर को इसके कुछ जो ऐसे ये जो मिलते हैं पार्टिकल्स, ठीक है, ऐसे इसके जो केसर होता है उसको पीस के अगर आप सिर पे लगाते हैं तो दर्द कम होगा। आप में ऐसे ऐसे लोग जिनको आंखों की तकलीफ बहुत ज़्यादा होती है, तो केसर को गुलाब जल में घस के अगर आंखों में लगाते हैं तो आंखों में दर्द होना या आंखों की जो भी समस्या है उसे ये ठीक करने में मदद करता है। अगर आप इसे इंटरनली खाने में यूज़ करते हैं, डेली पीस के या डायरेक्ट ऐसे भी या दूध में मिला के किसी भी फॉर्म में केसर खाने में यूज़ करते हैं, अगर आप केसर को इंटरनल खाने में यूज़ करते हैं तो शिरो रोग दोष रित ऐसे करके शब्द बोला है, अर्थात सिर से रिलेटेड जो भी बीमारियां हैं, आप में ऐसे लोग जिनका दिमाग बहुत जल्दी थक जाता है, बहुत ज़्यादा विचार मतलब खटपिट बहुत ज़्यादा सोचते हैं और बहुत जल्दी एनजाइटी हो जाती है, स्ट्रेस टेंशन लाइफ में रहता ही है, बट उस टेंशन को जब वो बहुत ज़्यादा बढ़ने लग जाए, एनजाइटी में कन्वर्ट होने लग जाए कि आपको अब डर भी लगने लग गया है, सपोज़ कि आपकी एग्ज़ाम है, तो एग्ज़ाम है तो भाई ऑब्वियस सी बात है कि अगले दिन थोड़ा सा आपको मतलब एक दिन पहले आपको थोड़ा सा टेंशन रहेगा कि एग्ज़ाम कैसे होगी, क्या होगा। बट अगर ऐसे हो गया कि एग्ज़ाम का नाम सुन के थोड़ा ऐसा हो रहा है, सिर दर्द बहुत ज़्यादा होने लग गया, हाथ पैर कांपने लग गए हो, हार्ट बीट बहुत बढ़ने लग गई है, तो दिमाग की जिन लोगों को कमजोरी है उनको, या फिर जिनको दिमाग एक साइड में अर्धाव भेदक जिसको बोलते हैं, माइग्रेन का जो अटैक्स आते हैं, माइग्रेन का पेन होने लग जाता है ठंडी के कारण, ठंडी के मौसम में, या बोलते हैं दिन में बहुत अच्छा है, जैसे ही रात होती है तो ठंडी बढ़ती है तो सिर दर्द बहुत होने लग जाता है, वो सारे के सारे लोग केसर को खाने में यूज़ कर सकते हैं। जिन्हें दिमागी रूप से आलस बहुत आता है, उनके लिए भी केसर बहुत अच्छा है, क्योंकि ये उष्ण है तो जो भी आलस आने वाली जो भी सिस्टम है या जो एक्स्ट्रा कफ बढ़ के आपको आलस आ रहा है उसको ये कम करने का काम करता है और दिमाग को अच्छा खासा एज अ टॉनिक ये आपके शरीर को या जो भी पेन when होता है तो नर्वस सिस्टम को आपको कंट्रोल करता है और कफ और वात को ये शांत करने का काम करता है। फिर आप में से ऐसे लोग जिनको आम वात की तकलीफ होती है, आम वात मतलब कि आपने खाना खा लिया और वो खाना हजम नहीं होता और खाना हजम ना होने के कारण आपको पेन होता है कि सुबह उठ के आप जब पैर ज़मीन पर रखते हो तो एड़ी में दर्द होता है या हाथ की उंगलियों में दर्द होता है, खाना जब जब खाते हैं हजम नहीं होता, पेट में बहुत ज़्यादा भारी मन लगता है, भूख ठीक से खुलती नहीं, और अगर गलती से कुछ खा लिया, स्पेशली दूध, पनीर, मीठा, ऐसे कुछ हैवी आइटम्स, पानी पूरी वूरी खा लिए तो पेन और बढ़ जाता है। तो ये उस आमवात का जो पेन है उस पेन को कम करता है, वायु के कारण जो भी आपके शरीर में दर्द है उसे कंट्रोल करने का काम करता है और ये भूख खुलने में मदद करता है। ये फ़ायदा केसर का आयुर्वेद में बोला है। फिर इसका एक और फ़ायदा है यकृत और हृदय विकार, मतलब लीवर रिलेटेड आपको डिसऑर्डर्स है, हार्ट रिलेटेड प्रॉब्लम है, इजेक्शन फ्रैक्शन आपका कम है, कोलेस्ट्रॉल बढ़ गया है, फैटी लीवर जैसे इश्यूज है, हार्ट आपका अच्छे से काम नहीं करता है, इस तरीके की तकलीफें हैं तभी भी ये बहुत अच्छा फायदेमंद रहेगा। और ये खून साफ करने का काम करता है। तो आप में से ऐसे लोग जिनके की ब्लड शुगर लेवल बढ़ा हुआ है, कोलेस्ट्रॉल लेवल बहुत ज़्यादा बढ़ा हुआ है, या रक्त के अंदर बहुत ज़्यादा मीठा चिकना ऐसे आइटम खा खा के किसी भी कारण से खून खराब होने लग गया है तो केसर फायदेमंद होगा। उन लोगों को जिनको खुल के यूरिन नहीं आता, पेशाब अच्छे से क्लियर नहीं होती है, ऐसे लोग अगर केसर की कुछ जो ये इस तरह की जो केसर मिलता है पाँच से छः चीज़ों को लेके उसको आप पीस के अगर खाने में यूज़ करते हैं तो यूरिन का फ्लो खोलने में ये अच्छे से मदद करता है। तो अगर जेनाइटल सिस्टम या फिर रिप्रोडक्टिव सिस्टम की बात करें, प्रजनन तंत्र की बात करें, तो पुरुषों में जिनको ध्वज भंग ऐसे करके एक बीमारी होती है, मतलब प्रॉपर इरेक्शन नहीं होता है, ठीक है कि पार्टनर भी है, सब माहौल वाहौल सब अच्छे से है, बट प्रॉपरली इरेक्शन नहीं हो रहा, इरेक्टाइल डिसफंक्शन जैसी तकलीफ हो रही है, जो आपका लिंग है या पेनिस है वहाँ पे प्रॉपर ब्लड सप्लाई नहीं हो रहा है और उसके कारण प्रॉपर इरेक्शन नहीं हो रहा है, तो वैसे लोग इसका यूज़ कर सकते हैं। लेडीज़ में ऐसी महिलाएं जिनको कष्ट आता हो, मतलब पीरियड आते समय बहुत ज़्यादा पेन होता है, पी सी ओ डी जैसी जो तकलीफ है उनको, या फिर नष्ट आर्तव मतलब पीरियड आता ही नहीं है, छः छः महीना, आठ आठ महीना, एक एक डेढ़ डेढ़ साल का टाइम हो गया है बट पीरियड आ ही नहीं रहा है, तो ऐसे कंडीशन में अगर आप खाने के पहले केसर का यूज़ करते हैं तो उस जो आपको वहाँ पे जो भी नष्ट हुआ है या पेन हो रहा है तो वो कफ और वात रिलेटेड जो भी इश्यूज है, क्रैम्प आना, पी सी ओ डी हो जाना, उन सबको ये ठीक करने में मदद करता है। और आप में से ऐसे लोग जो कि एज अ टॉनिक कोई एक चीज़ ढूंढ रहे हैं जो कि ठंडी के मौसम में बिंदास ले सके, या आप में से ऐसे लोग जिनको बहुत पुराना बुखार है कि टी बी हुआ था या कोई भी बीमारी हुई थी और अब हमेशा शरीर में बुखार बना हुआ रहता है। जो लोग बोलते हैं ना कि हमेशा हम ऐसे लगता है कि शरीर में बुखार बना हुआ है और वो बुखार के कारण शरीर सूखते जा रहा है, एकदम दुबला पतला कमज़ोर हो गया और वो एज अ टॉनिक यूज़ करना चाहते हैं, तो केसर के ये जो थ्रेड्स होते हैं इसको आप यूज़ कर सकते हैं। धातुओं में कौन कौन सी धातुओं में काम करेगा, तो ये रक्त धातु पे काम करेगा, रक्त धातु को साफ करेगा और रक्त धातु खराब होकर जो भी स्किन डिसऑर्डर होते हैं, पिंपल्स होते हैं, मेलिज्मा होते हैं, छोटे छोटे दाग वाग आते हैं, उसे साफ करेगा। रस धातु जिन लेडीज़ का बहुत ज़्यादा चिंता होता है या जो बार बार खाती है, दिन में सोती है और पीरियड्स में क्रैम्प आ रहा है, तो उस रस धातु को अच्छा करके पीरियड नॉर्मल आने में उनकी मदद करेगा। मज्जा धातु, आप में से ऐसे लोग जिनको आंखों की तकलीफ है, ब्रेन कमज़ोर है और वो अगर एक टॉनिक ढूंढना चाहते हैं, कोई गर्म टॉनिक ढूंढना चाहते हैं जो आंख और ब्रेन दोनों पे काम करे, मतलब मज्जा धातु पे काम करे, तो केसर आप यूज़ कर सकते हैं। और आप में से ऐसे लोग जो शुक्र धातु को बढ़ाना चाहते हैं, बट कई बार ऐसे होता है कि शुक्र धातु को बढ़ाने के लिए लोग बोलते हैं कि दूध पी लो, घी खा लो, और आप दूध और घी ले लेते हैं तो आपकी तकलीफ बढ़ जाती है, सर्दी कफ हो जाती है, पाचन नहीं होता। तो ऐसे में कोई अगर एक गर्म टॉनिक ढूंढ रहे हैं जो कि शुक्र धातु को नरिशमेंट करे और आपके शुक्र धातु को अच्छा करने में मदद करे, तो आप सभी केसर का यूज़ कर सकते हैं। तो इतनी सारी कंडीशंस में आयुर्वेद में केसर का यूज़ बोला है। कई बार हेडेक होने पर भी इसको पानी में घस के उसके ड्रॉप्स अगर नाक में डाले तो अच्छे से सिर दर्द को ये कम करने का काम करता है। कि कैसे यूज़ कर सकते हैं, तो आपको मार्केट में केसर मिल जाएगा, बहुत सारी कंपनियां देती हैं। इसके चार से पाँच ऐसे करके जो आपको थ्रेड्स मिलेंगे केसर के, ऐसे एकदम छोटे छोटे जो उसके पुष्प होते हैं, थ्रेड्स होते हैं, या आप जो भी उसको बोलते हो, वो चार से पाँच आप लेकर उसको दूध में मिलाकर पीने के लिए यूज़ कर सकते हैं, या डायरेक्टली पानी में घस के भी खाने के पहले या खाने के बाद सुबह शाम यूज़ कर सकते हैं। वजन के हिसाब से चेक करना चाहते हैं तो चार सौ एम जी, मतलब एक ग्राम का भी जो आधे का थोड़ी सी कम मात्रा होती है, आधा ग्राम से भी थोड़ा कम मात्रा में आप डेली इसे यूज़ कर सकते हैं। और जाते जाते ये केसर का मैंने तिलक लगा कर रखा है। केसर का तिलक लगाने का फ़ायदा ये बोला है कि जो गुरु होता है, आप में से जो ज्योतिष फॉलो करते होंगे तो उसमें जो गुरु ग्रह होता है, केसर का तिलक लगाने से वो गुरु ग्रह अच्छा हो जाता है। गुरु ग्रह अच्छे होने के जो जो बेनिफिट्स ज्योतिष में बोले हैं वो सारे फ़ायदे मिलते हैं। तो ये ब्रेन को भी एक्टिव करने का काम करता है। तो इतनी कमाल की दवा है जो कि वात पित्त कफ तीनों पे काम करता है। बट स्पेशली ये क्योंकि गर्म होता है नेचर में, तो वात कफ वाले इसे डायरेक्ट यूज़ कर सकते हैं। और अगर आप में से कोई पित्त वाले इसको यूज़ कर रहे हैं तो इसके चार से पाँच थ्रेड दूध के साथ यूज़ करेंगे या घी के साथ यूज़ करेंगे तो आपको केसर के कोई भी नुकसान नहीं होंगे। तो ये था आप में से ऐसे लोग जो कि बहुत लंबे समय से केसर के आयुर्वेदिक रिव्यू का वेट कर रहे थे।
यह है केसर का रिव्यू और ऐसे कौन से टॉपिक पे आप वीडियोस देखना चाहते हैं कमेंट करके सजेशन आप दे सकते हैं। तब तक के लिए स्वस्थ रहें, मस्त रहें। उम्मीद है आपने ये वीडियो एंड तक देखा होगा और ये वीडियो देखने से आपको आयुर्वेद की बहुत सारी चीज़ें सीखने मिली होगी। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं और ऐसे ही प्योर ऑथेंटिक आयुर्वेदिक मतलब शुद्ध आयुर्वेद की जानकारी सीखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और दूसरों के साथ शेयर भी कर सकते हैं, ताकि जो भी लोग शुद्ध आयुर्वेद का ज्ञान जानना चाहते हैं, ऑथेंटिक आयुर्वेद की जानकारी चाहते हैं और कचरे जो आजकल इन्फॉर्मेशन मार्केट में फैला के रखे हैं उससे बचे रहना चाहते हैं, तो वो इस तरह के वीडियोस देख सके और प्योर और सही आयुर्वेद सीख सके। तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ऐसे ही आयुर्वेद सीखते रहिए। धन्यवाद।